आज की यह वीडियो बीए बीएससी बीकॉम के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि बीए बीएससी बीकॉम के फर्स्ट सेमेस्टर में यानी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में एक को करिकुलर यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी ही देनी होती है, जिसका नाम है food nutrition and hygiene. तो आज की इस वीडियो में food nutrition and hygiene पे जुड़े हुए क्वेश्चन आप लोगों को हम बताने वाले हैं। ये को करिकुलर सब्जेक्ट होता है, ठीक है। इसमें सभी क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप के कुछ इस प्रकार देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो सही रहेगा उसे आपको टिक करना होता है, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि भोजन के क्या कार्य हैं, ठीक है। क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन हम आपको धीरे-धीरे तैयारी करा रहे हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। भोजन के क्या कार्य हैं इन ऑप्शनों में से, ठीक है। शरीर को ऊर्जा प्रदान करना है, फिर शरीर की वृद्धि करना है, फिर रो-, रोगों से यानी कि जो रोग हो जाते हैं, जो बीमारी हो जाती है, उनकी सुरक्षा करना, ठीक है। तो सिंपल सा उत्तर हो जाएगा, जो भोगन, भोजन होता है इसका जो कार्य होता है वो भाई शरीर की वृद्धि भी करता है और ऊर्जा भी देता है, और साथ साथ में बहुत सारे जो रोग होते हैं उनका प्रतिरोधक का काम करना करता है एक तरीके से, ठीक है, एक तरीके से सिक्योरिटी का काम करता है, ठीक है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ये सभी भोजन के कार्य ये सभी होते हैं, याद रखेंगे आप बा सॉरी ए बी सी तीनों, ठीक है, इसलिए डी सिलेक्ट करेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि आयोडीन यानी कि नमक की कमी से कौन सा रोग होता है। आयोडीन यानी कि नमक जब कमी हो जाती है बॉडी में तब, या फिर आप लोग नमक कम खाते हैं तो वहाँ पर जो रोग होता है, ठीक है, उस रोग का नाम है घेंघा रोग हो जाता है, जो कि गले के पास होता है, ठीक है, साइड में गले में, ठीक है, वहीं पर होता है, इसे घेंघा रोग बोलते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य की उष्मा से प्राप्त होने वाले विटामिन का क्या नाम है। आप लोग को बहुत सारे डॉक्टर या फिर आपको काफ़ी ज़्यादा बीमार रहते हैं, फिर आपको कोई समस्या हो जाती है, ठीक है, तो आपको डॉक्टर क्या बोलता है कि आपको इस विटामिन की कमी है और इस विटामिन की आपको पर्याप्त मात्रा में लेने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, सूर्य के जो प्रकाश होते हैं यानी कि धूप में आपको रहना पड़ेगा, ठीक है। तो धूप से जो विटामिन मिलती है, याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण है, उस विटामिन का नाम है डी, ठीक है। बहुत लोगों को आपने देखा होगा डॉक्टर बोलते हैं कि आपको विटामिन डी की कमी है, तो विटामिन डी की कमी जो होती है जब आप ज़्यादा प्रकाश में नहीं रहते, यानी कि सूर्य के प्रकाश में नहीं रहते हैं, ठीक है, तो क्योंकि बहुत ही बड़ा मुख्य स्रोत है विटामिन डी का सूर्य, ठीक है, जो धूप होती है, तो धूप में रहना चाहिए क्योंकि विटामिन डी तभी पर्याप्त रहेगा, ठीक। सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल सा आंसर, और अच्छे से आपको समझा रहे हैं ताकि आप कभी भी भूल ना पाएँ, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध में किस विटामिन का अभाव होता है? जब आप दूध पीते हैं तो उसमें कौन सा विटामिन पाया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उसमें अभाव की बात हो रही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात की बात, अभाव की बात हो रही है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे आप सभी के लिए। और चलिए आप सभी कभी कमेंट में बताइए। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा, ठीक है, कौन सा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। दूध में विटामिन का जो अभाव होता है, ठीक है, दूध में किस विटामिन का अभाव, वो विटामिन डी है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब आप सर्च करेंगे या फिर देखेंगे कहीं पर भी तो दूध में कई सारे विटामिन पाए जाते हैं, जैसे विटामिन ए भी पाया जाता है, ठीक है, और विटामिन बी भी पाया जाता है और विटामिन डी भी पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन ये कह रहा है कि दूध में किस विटामिन का जो अभाव होता है, तो वो विटामिन डी होगा यहाँ पर प्रश्न सही उत्तर, ठीक है। लेकिन पाया जाता है ए बी डी दोनों, ए बी डी ये तीनों विटामिन पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और कह रहा है क्वेश्चन कि कौन सा आहार संपूर्ण आहार है, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से यानी कि पूरा आहार कौन सा है, तो सही उत्तर हो जाएगा दूध, ठीक है। दूध इन ऑप्शनों में से संपूर्ण आहार है। हालांकि संपूर्ण आहार इनमें से उस तरह देखा जाए तो कोई नहीं, लेकिन जब ऑप्शन दिए जाएंगे तो आपको दूध को सिलेक्ट करना ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि मानव जीवन में जल का भार लगभग होता है, तो मानव शरीर में जल का जो भार होता है यानी कि जल प्रतिशत कितना होता है वो आपको बताना है, ठीक है। इन ऑप्शनों में से जो शरीर में जल का मात्रा होती है वो सत्तर प्रतिशत होती है, ठीक है, भार लगभग सत्तर प्रतिशत होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन गैस जो होती है इनके अनुपात का रासायनिक यौगिक क्या है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है भी ये, ठीक है। ये प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा शुद्ध जल, ठीक है। हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन गैस के अनुपात का रासायनिक यौगिक शुद्ध जल है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल की प्राप्ति का प्रमुख स्रोत क्या है, तो इसमें भाई सभी हैं, ठीक है। जल की प्राप्ति का मुख्य स्रोत उस तरह देखा जाए तो सभी जगहों पे भाई जल मिलता है, लेकिन मुख्य स्रोत आपको बताना, इन इस तरह ऑप्शन दे दिए जाए तो आप, तो आपको सिलेक्ट करना वहाँ पर जल की प्राप्ति का मुख्य प्रमुख स्रोत, ठीक है। प्रमुख में आप लोग जैसे इस तरह ऑप्शन दे दिया जाए तो आपको नदी सिलेक्ट करना है, ठीक है। हालांकि भाई जल तो सभी जगह समुद्र से भी मिलता है, झरने से मिलता है, तालाब से भी मिलता है, ठीक है, लेकिन प्रमुख स्रोत आए तो नदी सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बांधों के पास बनाई जाती है क्या, जब बांध जो बड़े बड़े होते हैं वहाँ पर क्या चीज़ें बनाई जाती हैं इन ऑप्शनों में से, तो वहाँ पर कृत्रिम झीलें बनाई जाती हैं। क्या बनाई जाती है? कृत्रिम झीलें, ठीक है। कठोर जल में घुले रहते हैं, यानी कि जो कठोर जल रहता है उसमें क्या घुले रहते हैं, तो उसमें कैल्शियम तथा मैग्नीशियम दोनों के लवण होते हैं, ठीक है, वही घुले होते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जल किसके ताप को नियंत्रित करता है? ठीक है, इन ऑप्शनों में से जल जो है किस चीज़ को नियंत्रित करता है, याद रखेंगे वो शरीर, ठीक है, के ताप को नियंत्रित करता है, याद रखेंगे शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन है कि जल शुद्धिकरण में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो जल जो शुद्ध किया जाता है तो उसमें से कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, जैसे कि आप लोग देखते होंगे कभी आप फिल्टर पानी, ठीक है, तो एक तरीके से यहाँ पर वही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जल के शुद्धिकरण के लिए, ठीक है, कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो इनमें से जो गैस प्रयोग की जाती है क्लोरीन गैस, ठीक है। जनरली क्वेश्चन वैसे भी आपको कोई पूछ ले कि भाई जल को शुद्धिकरण करने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है, तो आप बता देंगे क्लोरीन गैस प्रयोग की जाती है, ठीक है, कौन सी? क्लोरीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस जल किस तापक्रम पर बर्फ में परिणत होता है? जल किस तापक्रम पे कितना ताप होता है तो बर्फ में वो कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और जल से कब बर्फ बनता है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है, तो ध्यान ध्यान रखेंगे, जब जल से बर्फ बनता है तो वहाँ पर जीरो डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है, ठीक है, तापक्रम होता है तब बनता है, याद रखेंगे, यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ जमती है। अगला क्वेश्चन है कि जल किस तापक्रम पर वाष्प में बदल जाता है, यानी कि धुएँ में बदल जाता है। जैसे कि आप लोग कपड़ा सुखाते हैं नहीं, जब कपड़ा आप लोग डालने जाते हैं छत पे भिगो के धुल के, तो क्या होता है उसमें जो जल रहता है वो कैसे कहाँ जाता है, वो वाष्प बनकर उड़ जाता है, ठीक है। तो वो कितने सेल्सियस में कितने ताप पर वो वाष्प में बदलता है वो आपको बताना है, ठीक है। तो वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो होता है तो आपका जो जल है वो वाष्प बनकर फिर वो उड़ जाता है आसमान में, ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कुएँ के पानी में शुद्धिकरण हेतु तो क्या मिलाया जाता है? जैसे कि बहुत सारे गाँव में आपने देखा होगा कुएँ बहुत गंदे रहते हैं, लेकिन कभी-कभी बहुत लोग जो वीआईपी टाइप के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, कुएँ में पानी शुद्ध करने के लिए उसमें कुछ चीज़ें मिला देते हैं, वो आज आप जान लीजिए, ठीक है। तो उसमें मिलाया जाता है पोटेशियम पर, ठीक है, पर मैग्नेट, ठीक है, पोटेशियम पर मैग्नेट, ठीक है, याद रखेंगे। और आई होप आप इससे पहले कभी नहीं सुने होंगे कि कुएँ के पानी के शुद्धिकरण के लिए क्या यूज किया जाता है, तो आज आपने जान लिया, ठीक है, पोटेशियम पर, ठीक है, परमैंगनेट यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आसवन विधि द्वारा, आसवन विधि द्वारा शुद्ध किए गए जल का क्या नाम है, ठीक है, तो उस जल का नाम है, ठीक है, मृदु जल। अगला है कि घुलनशील फाइबर का कार्य क्या है इन ऑप्शन में से, तो जो घुलनशील फाइबर है उसका जो कार्य है वो रक्त, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करता है, ग्लूकोज के स्तर को कम करना है, जैव प्रक्रिया का निर्माण जो वजन घटाती है, ठीक है, ये सभी कार्य है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा इनमें से, उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है, याद रखेंगे।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया फाइबर के प्रमुख लाभ, फाइबर वो आपकी जो बॉडी में रहता है उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो फाइबर आहार कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है, गैस्ट्रोन और किडनी स्टोन्स के इलाज में सहायक करता है, कैंसर के जोखिम को कम करता है, या फिर उपयुक्त में से सभी लाभ हैं, ठीक है। तो फाइबर के जो प्रमुख लाभ हैं वो हैं उपयुक्त में से सभी, इन सभी में ये वर्क करता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पचास से अधिक वयस्क पुरुष यानी कि जवान आदमी या फिर पुरुष के लिए फाइबर की दैनिक मांग कितनी होती है, ठीक है। जो पचास से अधिक उम्र के जो लोग होते हैं उनको फाइबर की मात्रा कितनी चाहिए पर डे, ठीक है, एवरेज, ठीक है। तो याद रखेंगे उनको कम से कम पच्चीस ग्राम प्रतिदिन चाहिए ही चाहिए। कितना? पच्चीस ग्राम, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि घुलनशील फाइबर का प्रमुख कार्य क्या है? ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, तो सही उत्तर हो जाएगा मल की मात्रा बढ़कर, ठीक है, मल उत्सर्जन को बढ़ावा देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में पोषण की कमी एक स्थिति है जिसमें रोगी मुख्य रूप से लीन मांस का उपभोग करते हैं तथा पोषक तत्वों का कोई अन्य स्रोत नहीं है तथा इस प्रकार स्वास्थ्य जटिलताओं का विकास होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ये मतलब है कि इन ऑप्शनों में से, ठीक है, कौन सी एक पोषण की कमी की स्थिति है, ठीक है, तो वो है, याद रखेंगे बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन, वो है प्रोटीन विषाक्तता, ठीक है, विषाक्तता, ओके, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि यह ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है क्योंकि कोशिकाएँ ऑक्सीजन की उपस्थिति में कोशिका श्वसन के लिए प्रत्यक्ष कार्बोहाइड्रेट का प्रयोग करती हैं। तो किस चीज़ का प्रयोग करती हैं, उसका नाम है, याद रखेंगे, ए नंबर सही उत्तर होगा, कार्बोहाइड्रेट का यूज करती हैं। अगला है कि शौच एवं कब्ज से राहत दिलाने में कौन सा सहायक करता है इन ऑप्शनों में से। जैसे कि मान लीजिए आपको लेटरिन जाते हैं या फिर आपको कब्ज बनी, गैस बनी है, तो वहाँ पर आपको इन ऑप्शनों में से क्या आपको राहत देगा, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा इन ऑप्शनों में से, ठीक है, सेल्यू, ठीक है, सेल्यूलोज, यानी कि, तो इस प्रश्न का सही उत्तर मैंने आपको बता ही दिया है, क्योंकि ये क्या होता है ना कि ये पाचन का एक तरीके से कार्य करता है शरीर में, ठीक है, तो उसके साथ वर्क करता है पाचन वाली प्रक्रिया में, इसलिए यही सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे कि धमनियाँ हृदय एवं शरीर के अन्य भागों में ऑक्सीजन युक्त रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिकाओं के अंदर पट्टिका के निर्माण को किसकी स्थिति के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो जिस रूप में जाना जाता है उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा धमनी कला काठिन्य, ठीक है, धमनी कला काठिन्य।
और अगला क्वेश्चन है कि वसा वसीय अम्ल श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं के मध्य कोई दोहरा बंधन नहीं रखते हैं, ठीक है, तो कौन सा दोहरा बंधन नहीं रखते हैं? तो इन ऑप्शनों में से सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर संतृप्त, डी नंबर संतृप्त वाला जो है ना दोहरा बंधन नहीं रखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक आनुवांशिक विकार है, एक आनुवंशिक विकार है जिसके परिणाम स्वरूप गैलेक्टोज शर्करा को चयापचय करने की क्षमता बाधित होती है, ठीक है, वो कौन सी एक प्रकार की, ठीक है, विकार है, एक आनुवंशिक विकार कौन सी, विकार कौन सी है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, गैलेक्टोसेमिया। क्या? गैलेक्टोसेमिया। वसा में घुलनशील विटामिन, तो सिंपल सा उत्तर आप सभी जानते भी होंगे, सही उत्तर विटामिन सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामान्य मनुष्य, ठीक है, मनुष्य या फिर मानव रक्त प्लाज्मा पोटेशियम स्तर कितना होता है, ठीक है, सामान्य मनुष्य का, ठीक है, तो वो होता है three point five to five point zero milli mole litre प्रति लीटर, ठीक है, इतना ही सामान्य जो मनुष्य रहता है उसके रक्त प्लाज्मा पोटेशियम का लेवल रहता है। अगला क्वेश्चन कह रहा कि एक आनुवांशिक विकार है जो गुणसूत्र तेरह पर एटीपी सेवन बी जीन में उत्परिवर्तन के कारण होता है। कोई खास नहीं क्वेश्चन, लेकिन फिर भी इसका उत्तर जान लीजिए, वो है विल्सन रोग। अगला है क्वेश्चन कि युवा लड़कियां या फिर या युवा जो लड़कियां होती हैं उनमें नौ साल से तेरह वर्ष के लिए अनुवंशित दैनिक, ठीक है, अनुशंसित दैनिक फाइबर सेवन की मात्रा कितनी है नौ से तेरह वर्ष की लड़कियों के लिए, ठीक है, तो वो है, ठीक है, बीस ग्राम। कितनी है? बीस ग्राम, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यह एक हानिकारक चिकित्सा रोग है जिसमें व्यक्ति के जल का उपभोग अधिक हो जाता है, ठीक है, तो वह कौन सा हानिकारक चिकित्सा रोग है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो है जल मदकता, ठीक है, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा विभिन्न अणुओं से बना एक प्रतिऑक्सीकारक है जो कोशिका क्षति को रोकता है, ठीक है, तो वो है विटामिन ई, याद रखेंगे, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि इन ऑप्शनों में से प्रायः शरीर का मूक पोषण तत्व कहाँ जाता है, ठीक है, किसको कहा जाता है, तो जिसको कहा जाता है उसका नाम है जल, ठीक। अगला क्वेश्चन है कि उम्र बढ़ने पर सबसे प्राकृतिक वसा में विकसित होने वाली अप्रिय गंध एवं स्वाद को क्या कहा जाता है, ठीक है, तो इस प्रोसेस को कहा जाता है विकृत गंधिकता, ठीक है। अगला है कि आंतों में शर्करा के अवशोषण भी देरी करता है? आंत में जो शर्करा के अवशोषण में भी देरी करता है वो कौन है? ठीक है, तो वो है फाइबर, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि फाइबर का एक अच्छा स्रोत कौन सा है? तो फाइबर का एक अच्छा स्रोत है जहाँ पर ज़्यादा आपको फाइबर मिलेगा वो है फलियाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी द्रव या विलयन की मात्रा को प्रति इकाई आयतन में विलेय कणों मोल की कुल संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है, उसको क्या कहते हैं? ठीक है, तो किसी द्रव है या फिर बिल या फिर बिल, ठीक है, विलयन है, उसकी मात्रा को प्रति इकाई आयतन में विलेय कणों की जो कुल संख्या के रूप में परिभाषा किया जाता है, फिर उसको एक्सप्लेनेशन की जाती है, ठीक है, वो किया जाता है किस चीज़ को इन ऑप्शनों में से? तो वो किया जाता है परासरणी प्रभाव को। बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अल्प सोडिया, ठीक है, अल्प सोडिया मरक्तता से कम सामान्य है तथा सोडियम की उच्च मात्रा की उपस्थिति के कारण होता है, कोई खास नहीं, इसको इग्नोर ही करते हैं। अगला कि माइक्रोसाइटिक एनीमिया तथा ऊतक कॉपर के निम्न स्तर का कारण बनता है, ठीक है, तो वो है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, तो वो है ए, मोल, ठीक है, मोलिब्डेनम विषाक्तता, ठीक है, मोलिब्डेनम विषाक्तता, ठीक, डी नंबर से उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से एक प्रतिऑक्सीकारक है जो कोलेजन के संश्लेषण तथा प्राक गर्भाक्षेपक विसर, ठीक है, विषरक्तता की रोकथाम के लिए आवश्यक है, वो कौन सी विटामिन है? ठीक है, तो वो है विटामिन सी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मातृ थायराइड हार्मोन के संश्लेषण के लिए महत्वपूर्ण है जो परिवर्तन स्वरूप, ठीक है, भ्रूण के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के विकास के लिए आवश्यक है, तो वो है, याद रखेंगे, आयोडीन यानी कि नमक। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा एक बल विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिख दीजिएगा, उम्र, आयु, ठीक है। अगला है कि गेहूं, अंडे की जर्दी व दूध किस विटामिन के अच्छे स्रोत हैं, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन भाई, गेहूं की जो ऊपरी परत होता है या फिर अंडे का ऊपरी परत होता है, दूध की जो साड़ी होती है उसमें कौन से विटामिन का अच्छा स्रोत है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वो है विटामिन ई का स्रोत, ठीक है। अगला है कि पालक, सोयाबीन तथा सुअर का यकृत किस विटामिन के अच्छे स्रोत हैं, याद रखेंगे, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, विटामिन के, ठीक है, के अच्छे स्रोत हैं, पालक, सोयाबीन तथा ये सब चीज़, इनके यकृत, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटा, विटामिन के की कमी से क्या होता है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो विटामिन के की कमी से होता है रक्त जमने में समय लगना, ठीक है, रक्त जो होता है उसमें जमने में समय लगता है, विटामिन की जो के की कमी हो जाती है।
अगला क्वेश्चन हो जाता है नाइट्रोजन केवल एक पोषक में पाया जाता है, किस चीज़ में? तो वो प्रोटीन में नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन जो होता है वो केवल एक पोषक में पाया जाता है, वो है प्रोटीन, ठीक है। अगला है कि मोनोसेकेराइड्स क्या है? तो मोनोसेकेराइड्स जो है वो कार्बोहाइड्रेट है, इसलिए सही उत्तर सी हो जाएगा। क्या है? सी नंबर, ठीक है। मानव शरीर के लिए फ्यूल फूड कौन सा है? ठीक है, फ्यूल का मतलब आप लोग समझते हैं एक तरीके से क्या फ्यूल सुना तो होगा, तेल, ठीक है। फूड कौन सा है? वो है वसा तथा कार्बोहाइड्रेट। अगला है कि कार्बोहाइड्रेट जो है, हाइड्रेट्स है, इसका उत्तम स्रोत क्या है, सबसे ज़्यादा किसमें मिलता है? ठीक है, तो गेहूं में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट मिलता है, याद रखेंगे। अगला है वसा का उत्तम स्रोत कौन सा है? तो वसा जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है वो मक्खन में पाई जाती है, याद रखेंगे। प्रोटीन जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है वो पाई जाती है सोयाबीन में, जान लीजिए आज आप लोग, ठीक है। प्रोटीन जो है सबसे ज़्यादा सोयाबीन में पाई जाती है। तो आज की इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा हमने क्वेश्चन आपको कवर कराए, करीब पचास से भी ज़्यादा क्वेश्चन मैंने आपको बताए और उत्तर बताया, तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो थी। I hope आपको समझ में आया होगा। और भी वीडियो हम आपको प्रस्तुत करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को छांट करके, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।